नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है छह जून सोमवार दोपहर सवा एक बजे राजस्थान की बारह बड़ी खबरें। भारतीय मुद्रा यानी रुपए पर अभी महात्मा गांधी की तस्वीर है। जल्द ही कुछ नोटों पर नोबेल विजेता कवि रविंद्रनाथ टैगोर और देश के ग्यारहवें राष्ट्रपति missile man doctor APJ Abdul Kalam की वाटरमार्क तस्वीर देखने को मिल सकती है। रिपोर्ट्स के अनुसार केंद्रीय वित्त मंत्रालय, भारतीय रिजर्व बैंक कुछ नोटों की एक सीरीज पर कलाम और टैगोर के वाटरमार्क का इस्तेमाल करने पर विचार कर रहा है। टैगोर और कलाम को नोबेल पुरस्कार मिल चुका है। जयपुर के चौमू पुलिस थाने में रविवार देर रात एसीबी ने बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया। एसीबी की टीम ने एएसपी वंदना भाटी के नेतृत्व में कार्रवाई करते हुए थानाधिकारी के रीडर सहित एक दलाल को रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। आरोपी ने एनडीपीएस मामले में नाम हटाने के एवज में पचास हजार रुपये की रिश्वत मांगी थी। आरोपी ने परिवादी से दस हजार रुपये सत्यापन के दौरान ही ले लिए थे और शेष चालीस हजार रुपये रविवार शाम को लिए। थानाधिकारी के रीडर ने परिवादी से चालीस हजार रुपये लेकर पास ही चाय की दुकान चलाने वाले दलाल रमेश बिजरानिया को दे दिए। इसी दौरान एसीबी टीम ने इशारा मिलते ही थानाधिकारी के रीडर सांवरलाल निठारवाल और दलाल रमेश बिजारनिया को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। सरकारी नीतियों के कारण इस बार प्याज व लहसुन की बम्पर उपज ले चुके मारवाड़ के किसानों को राज्य सरकार बम्पर घाटा देने की तैयारी में है। बाजार हस्तक्षेप योजना में सरकार ने खरीद की योजना तो तैयार कर ली, लेकिन उसके भाव सुन किसान स्वयं को ठगा हुआ सा महसूस कर रहे हैं। वर्ष 2018 में इस योजना के तहत प्रदेश में लहसुन की खरीद बत्तीस रुपये पचास पैसे प्रति किलो के भाव पर हुई थी, लेकिन इस बार प्रति किलो पर उनतीस रुपये सत्तावन पैसे पर ही खरीदारी का प्रस्ताव है। यानी चार साल बाद भाव बढ़ाने के बजाय प्रति किलो पर दो रुपये तिरानवे पैसे कम कर दिए गए। बुखार, खांसी, नेजल स्प्रे, घाव सुखाने, फंगल इन्फेक्शन, मसूड़ों की सूजन कम करने, कील मुहासों जैसी सोलह तरह की दवाइयां अब डॉक्टर के बिना पर्ची के ही मिल सकेंगी। फार्मासिस्ट बिना पर्ची के ही बेच सकेंगे, लेकिन ओटीसी कैटेगरी के लिए शर्तों की पालना करनी पड़ेगी। केंद्र सरकार की सलाहकार समिति drugs technical advisory board New Delhi OTC दवाओं के लिए मंजूरी दे दी है। पश्चिम बंगाल के राज्यपाल जगदीप धनखड़ ने कहा, पश्चिम बंगाल में कानून का नहीं शासक का राज है। वहां शासन व्यवस्था में चिंता का विषय है। चुनाव के बाद जो हिंसा का तांडव मैंने देखा वो बयां नहीं कर सकता। मैंने मौतें देखी, मारकाट देखी। प्रजातांत्रिक व्यवस्था में वोट देने की कीमत मौत हो सकती है, ये मैंने खुद देखा, पीड़ा महसूस की है। वो रविवार शाम करीब छह बजे उदयपुर के एक स्थानीय कार्यक्रम में बोल रहे थे। इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना में निगम हेरिटेज के चारों जोन में पाँच पाँच करोड़ रुपए के विकास कार्य करवाए जाएंगे। स्वायत्त शासन विभाग के निर्देशानुसार हेरिटेज के चारों जोन के अभियंताओं को कार्यों का चिन्हीकरण व चयन कर पंद्रह मई तक योजना तैयार करनी थी। करीब तीन सप्ताह बाद भी कार्य योजना तैयार नहीं हो पाई। हेरिटेज निगम आयुक्त अवधेश मीणा ने एक जून को अधिकारियों की बैठक कर प्रत्येक जोन में हेल्प डेस्क बनाने, कर्मचारियों की मोबाइल नंबर सहित सूची मुख्यालय भेजने को कहा, लेकिन अभी तक हेल्प डेस्क ही नहीं बन पाई है।
भीलवाड़ा कपड़ा मंडी का एकमात्र वुलन प्लांट है। यहाँ 25 देशों से भेड़ों की ऊन आती है। इस ऊन का प्रोसेस कर इससे धागा बनाया जाता है। इसी धागे से यूपी में गलीचे बनते हैं जो देश विदेश में सप्लाई होते हैं। स्थानीय भेड़ों से ज़्यादा बाहर की भेड़ों की ऊन अच्छी होती है। इसके भाव तीस से दो सौ रुपये प्रति किलो हैं। धागा अस्सी से तीन सौ रुपये किलो में बिकता है। प्लांट में ऊन इटली, इजिप्ट, सऊदी अरब, रोमानिया आदि देशों से आती है। पक्षियों के स्वर्ग केवलादेव राष्ट्रीय पक्षी उद्यान के लिए ये गर्मियाँ अच्छी है क्योंकि पाँच साल में मार्च, अप्रैल, मई सबसे गर्म है। औसत तापमान दो दशमलव तीन डिग्री अधिक है। गर्मी के मौसम में प्रजनन करने वाले 20 स्थानीय प्रजाति के करीब बारह हजार घोंसलों में नई पीढ़ी करीब 10 दिन पहले आबाद हो गई है। पक्षी विशेषज्ञ डीडी शर्मा कहते हैं कि इस साल पक्षियों के लिए मौसम, पानी और भोजन अनुकूल था, इसलिए नेस्टिंग अच्छी और सफल रही है। अधिकांश घोंसलों में नए वंश की चहचहाहट है। टोल जिले में मालपुरा के अविका नगर के पास स्थित टोल नाके पर ठेकेदार की मनमानी के खिलाफ नागरिक और वाहन मालिका पूर्व उप जिला प्रमुख अवधेश शर्मा के नेतृत्व में प्रदर्शन करेंगे। पूर्व उप प्रमुख शर्मा ने बताया कि प्रदर्शन में बड़ी संख्या में नागरिक शामिल होंगे। नागरिक टोल के मासिक व वार्षिक दरों में बढ़ोतरी तथा टोल का स्थान बदलने का विरोध कर रहे हैं। उधर भाजपा कार्यकर्ताओं ने भी राज्यपाल के नाम एसडीएम को ज्ञापन सौंपकर मनमाने तरीके से टोल वसूली का विरोध जताया है। अजमेर में बनाए जा रहे दुनिया के सात अजूबों का निर्माण कार्य फिलहाल बजट के अभाव में अटक गया है। करीब 10 करोड़ की लागत मानकर शुरू किए गए इस कार्य में निर्धारित राशि कम पड़ गई है। ऐसे में करीब 50 लाख रुपए और खर्च करने के लिए स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट की ओर से अप्रूवल मांगी गई है। फिलहाल यहाँ काम बंद पड़ा है। आना सागर झील के किनारे करीब 10 करोड़ की लागत से लगभग एक हेक्टेयर जमीन में इन अजूबों की रेप्लिका तैयार की गई है। इसमें पेरिस का आईफिल टावर, मिस्र के पिरामिड, पीसा की झुकी हुई मीनार, रोम का Colosseum, Statue of Liberty, Christ the Redeemer की प्रतिमा, आगरा का ताजमहल शामिल है। इन सबके चारों ओर चार दीवारी भी बनाई जा रही है। झालावाड़ डिपो में बसों की समय सारणी अब रेलवे की तर्ज पर एलईडी टीवी पर डिस्प्ले होगी। इसके लिए बस स्टैंड परिसर में सात एलईडी टीवी लगाए गए हैं। इससे यात्रियों को काफ़ी सुविधा रहेगी। रोडवेज की ओर से यात्रियों की सुविधा के लिए प्रदेश में एलईडी टीवी के माध्यम से बस आवागमन और समय सारणी की सूचना उपलब्ध कराने के निर्देश के बाद डिपो में 55 इंच की सात एलईडी टीवी लगाई गई है। रोडवेज के मुख्य प्रबंधक प्रतीक मीणा ने बताया कि बस स्टैंड परिसर में यात्रियों की सुविधाओं को देखते हुए दीवारों पर एलईडी लगाई गई है। जयपुर एयरपोर्ट को 25 अक्टूबर से नया टर्मिनल भवन मिल जाएगा। इसके बाद उड़ान के लिए यात्रियों की व्यवस्था में बदलाव किया गया है। अक्टूबर से इंटरनेशनल फ्लाइट टर्मिनल एक और घरेलू फ्लाइट टर्मिनल टू से मिल सकेगी। 15 जुलाई 2013 तक जयपुर एयरपोर्ट पर फ्लाइट संचालन दो टर्मिनल भवनों से होता था। 16 जुलाई 2013 को एयरपोर्ट की टर्मिनल एक को बंद कर दिया गया। इंटरनेशनल फ्लाइट्स की टर्मिनल दो पर शिफ्ट कर दिया गया। 2017 में टर्मिनल टू पर यात्री भार अधिक हो गया। ऐसे में टर्मिनल एक पर 11,500 वर्ग मीटर क्षेत्र में बनाया गया है। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने इस पर सतासठ करोड़ रुपए खर्च किए हैं। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।